स्टार्ट करते हैं 7th Class English Chapter 4 से The Cop and the Anthem. इस चैप्टर में अ, एक पर्सन के बारे में बात करेंगे जिसका नाम सोपी है। और होता क्या है कि वो कई बार ऐसी सिचुएशन फेस करता है जो उसने एक्सपेक्ट नहीं की होती। लाइक लाइक, उसने बिल्कुल उसकी अपोजिट सिचुएशन एक्सपेक्ट की होती है और उसका कुछ साथ कुछ और ही हो जाता है। तो इस पूरे चैप्टर में हम लोग वही पढ़ने वाले हैं कि क्या-क्या चीज़ें हुई हैं और क्या-क्या होती है। सबसे पहले तो जो लिखते हैं सोपी क्या है, एक होमलेस जॉबलेस मैन है। That means कि उसके पास घर भी नहीं है और उसके पास अच्छी जॉब भी नहीं है। दूसरी चीज़ है कि सर्दियाँ आने वाली है, winter is fast approaching and Soapy must have a place to stay. यानी सोपी के पास एक जगह होनी चाहिए जहाँ पे वो रह सके। Soapy comes to a decision at last. फिर सोपी फाइनली एक डिसीजन मतलब पे आ जाता है, फाइनली कुछ डिसाइड करता है। यहाँ पे है Soapy moved restlessly on his seat in Madison Square, यानी कि मेडिसन स्क्वायर जो जगह है वहाँ पे सोपी रेस्टलेसली मूव कर रहा है, ठीक है, मतलब बेचैनी से वो इधर से उधर मूव कर रहा है। There are certain signs to show that winter is coming, और बहुत सारे ऐसे साइंस हैं जो शो कर रहे हैं कि फाइनली विंटर जो है वो आ रही है, लाइक विंटर आने वाली है। Birds begin to fly south, जो बर्ड्स हैं वो साउथ की तरफ मूव करने लग गए। People want new warm coats, लोगों को अब नए नए वार्म कोट्स चाहिए। उसके अलावा and Soapy moves restlessly on his seat in the park. Soapy क्या करता है, बहुत ही रेस्टलेसली जो सीट है उसकी पार्क में उस पर मूव करता है। When you see these signs you know that winter is near. जब आप ये सारे साइंस देखते हो तो आप आइडिया लगा सकते हो कि जो विंटर है वो आने वाली है। A dead leaf fell at Soapy's feet. एक मतलब, अ, जो होता है ना मुरझाई हुई टूटी हुई पत्ती सोपी के पैरों में गिरती है, ठीक है। That was a special sign for him that winter was coming. उसके लिए एक, अ, वो साइन था कि फाइनली विंटर आने वाली है। It was time for all who lived in Madison Square to prepare. जो भी लोग मेडिसन, अ, स्क्वायर में रहते हैं उन सब के लिए वो टाइम था कि वो प्रिपेयर करें खुद को, because सर्दियाँ आने वाली हैं। Soapy minds now realise that fact. Soapy को भी पता है ये चीज़ कि अब सर्दियों का मौसम आ चुका है, कि टाइम आ चुका है। He had to find some way to take care of himself during the cold weather. उसको कुछ ना कुछ सोचना पड़ेगा because उसके पास घर भी नहीं है, रहने की जगह भी नहीं है, जॉब भी नहीं है, तो उसको कुछ ना कुछ तो सोचना पड़ेगा कि भाई अब मैं कैसे अपना गुजारा करूँ। So what he had to do, he had to find some way to take care of himself during the cold weather. इसीलिए वो अपनी सीट पे रेस्टलेसली मूव कर रहा है, ठीक है, क्योंकि उसको आगे की टेंशन हो रही है। He is worried about the future. Now Soapy's hope for the winter were not very high. Soapy की जो उम्मीदें हैं विंटर के लिए, they are not very high. मतलब जैसे लोग एक्सपेक्ट करते हैं बहुत सारी चीज़ें, सोपी के साथ ऐसा कुछ नहीं है, उसके एक्सपेक्टेशन बिल्कुल भी हाई नहीं है। He was not thinking of sailing away on a ship. यानी कि वो ये नहीं सोच रहा कि मैं शिप से सेल करता हुआ कहीं जाऊँ। वो ये भी नहीं सोच रहा कि वो साउथर्न स्काईज जो हैं या फिर जो बे ऑफ नेपल्स हैं जिसके बारे में बाकी लोग, जो ये जगह है जिसके बारे में बाकी लोग सोचते हैं, वो इन सब के बारे में नहीं सोच रहा। Three month in the prison on Blackwell's Island was what he wanted. यानी कि तीन महीने, तीन महीने किस चीज़ के लिए? एक जगह है जिसका नाम है ब्लैकवेल्स आइलैंड, ठीक है, वो उसको वहाँ पे तीन महीने के लिए रहना है जब तक विंटर्स हैं। He wants to stay there for three month. Three months of food every day. Now why would anyone want to live in prison? कोई क्यों चाहेगा कि वो प्रिजन में रहे? So because three months of food every day, उसको क्या मिलेगा? उसको खाना मिलेगा, ठीक है, फूड मिलेगा every day and a bed every night. और क्या मिलेगा? बेड मिलेगा हर रात को। तो उसको <clears throat> खाना हर दिन मिलेगा, प्लस हर दिन सोने की जगह मिलेगी, भले ही जेल हो पर वहाँ पे वो ठंड से भी बचा रहेगा। Three month safe from the cold north wind and safe from cops. This is what Soapy wanted most in the world. और सबसे ज़्यादा सोपी अगर कुछ चाहता था तो वो यही चाहता था ही, मतलब उसको कुछ इच्छा नहीं थी कि जैसे बाकी लोगों को इच्छा होती थी कि घूमेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। सोपी को कोई इच्छा नहीं थी कहीं जाने की। उसकी एक्सपेक्टेशंस बहुत सिंपल थी कि black water island, Blackwell island के जेल में वो रहेगा और वहाँ पे उसकी जो बेसिक नीड्स हैं वो पूरी हो जाएँगी। Now for years Blackwell Island had been his winter home. यानी कि बहुत सालों तक, मतलब इट्स नॉट जस्ट एक दो दिन की बात नहीं है, बहुत सालों तक जो ब्लैकवेल आइलैंड है वो उसका विंटर का घर रहा है, ठीक है। Richer New Yorkers made their plans to go to Florida और the shore of the Mediterranean Sea each winter. यानी कि जो पैसे वाले, जो काफ़ी अमीर लोग होते थे, जो न्यूयॉर्क में रहने वाले अमीर लोग होते थे, they always had this plan कि या तो फ्लोरिडा चलेंगे या फिर मेडिटेरियन सी पे चलेंगे, इनमें से कहीं भी जाएँगे। बट सोपी का प्लान बहुत ही सिंपल होता था, छोटा सा प्लान होता था कि वो आइलैंड पे जाएगा। And now the time had come, three big newspapers, some under his coat and some over his leg, had not kept him warm during the night in the park. अब इतनी ठंड आ गई थी, अभी तक तो थोड़ा बहुत था, चल रहा था काम। फाइनली वो टाइम आ गया जब उसको वापस ब्लैकवेल में जाना पड़ेगा, बिकॉज जो न्यूज़पेपर उसने अपनी बॉडी पे कवर कर रखे हैं, कोट पे कवर कर रखे हैं या लेग्स पे कवर कर रखे हैं, उसने उसको अच्छे से वार्म नहीं रखा हुआ during the night in the park. मतलब वो ठ- अब उसको वार्म नहीं रख पा रहे हैं वो न्यूज़पेपर जो उसने अपनी बॉडी पे कवर करे हुए थे।
So Soapy was thinking of the island. There were places in the city where he could go and ask for food and a bed. तो इसी वजह से क्या हुआ, सोपी सोच रहा था कि मुझे आइलैंड पे जाना होगा। दूसरी चीज़ यहाँ पे लिखी है कि अ, यहाँ पे कई जगह थी जहाँ पे वो जाके खाना मांग सकता था, बेड मांग सकता था। These would be given to him, या फिर वो उसको मिल जाती चीज़ें। He could move one building to another, मतलब वो एक बिल्डिंग से दूसरी बिल्डिंग में ट्रैवल कर सकता था। And he would be taken care of through the winter, but he like Blackwell Island better. मतलब ऐसा नहीं है कि अगर वो यहाँ पे किसी से कुछ माँगता या फिर वो अ, क्या कहते हैं, कहता है कि मुझे फूड चाहिए, शेल्टर चाहिए, तो उसको नहीं मिलता, उसको मिल जाता। बट उसके लिए ही लाइक्ड, यानी उसकी प्रेफरेंस जो थी वो क्या थी, ब्लैकवेल आइलैंड, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे उसको हर चीज़ बिना मांगे कंफर्टेबली मिल रही है, वो उसकी थिंकिंग थी। So even if it was a jail, but it was a very comfortable place for him. Now, Soapy's spirit was proud. If he went to any of these places, there were certain things he had to do. तो अगर वो कहीं भी जाता जहाँ पे door to door if he had ask for food या रहने के लिए कंबल या कुछ भी या ओढ़ने के लिए कुछ माँगता, तो उसको कुछ ना कुछ तो करना पड़ता। There were certain things that he had to do, मतलब कुछ ना कुछ तो उसको करना पड़ता। और दूसरी चीज़, अ, अगर वो ये सब कुछ यूज करता तो कुछ ना कुछ उसको बदले में देना पड़ता, एक तरह से he would have to pay, पैसों से नहीं बट काम करके उसको पे करना पड़ता। And they would not ask him for money. वो एक चीज़ लिखी है कि ऐसा नहीं है कि वो लोग पैसे मांगते, बट हो सकता है अ, वो कहते कि ये बॉडी इसकी धो दो, या फिर क्वेश्चंस के आंसर दो, या फिर वो उसकी लाइफ के बारे में जानना चाहते। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो लोग उससे एक्सपेक्ट कर सकते थे जो वो नहीं चाहता था, बिकॉज उसके लिए एक बेटर वे थी कि मैं वो जो ब्लैकवेल का जो जेल है वहाँ चला जाऊँ और मैं सेफ रहूँ। No, prison was better than that. तो सोपी के माइंड में प्रिजन वॉज वे बेटर, बहुत ज़्यादा बेटर था किससे, ऐसे डोर टू डोर मांगना और जाने से, बिकॉज उसको कहीं ना कहीं काम करना पड़ता। The prison had rules that he would have to follow. Prisons में देयर, प्रिजन में देयर आर सर्टेन रूल्स, मतलब कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं जो उसको फॉलो करने पड़ते हैं उसके। But in prison a gentleman's own life was still his own, मतलब कि उसकी ज़िंदगी उसकी थी, वो किसी के अंडर नहीं था, किसी से मतलब काम भी वो ऐसा नहीं कि किसी के अंडर काम कर रहा है। फॉर एग्जांपल किसी से वो ब्लैंकेट वगैरह मांगेगा तो दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि उस, उसके लिए वो गल- काम करने वाली बात हो गई। प्रिजन में उसकी लाइफ खुद की थी। Soaping sorry Soapy having decided to go to the island at once began to move towards his desire. यानी कि फाइनली जो वो जाना चाहता था आइलैंड, वो उसकी इच्छा बन गई थी, ठीक है। वो अब क्या हुआ, जब उसने डिसाइड कर लिया, अब वो अब उस काम में जुट गया कि मुझे कैसे ब्लैकवेल की जेल में जाना है।
There were many easy ways of doing this, यानी कि बहुत ईजी तरीके थे जिससे वो ये कर सकता था, बेसिकली जेल जा सकता था। The most pleasant way was to go and have a good dinner at some fine restaurant. सबसे इजी तरीका क्या था कि किसी भी अच्छे से रेस्टोरेंट में जाए और वहाँ पे अच्छा सा खाना खाए, ठीक है, गुड डिनर मतलब बहुत लैविश अच्छा सा डिनर करे वो। देन जब वो बोलेगा कि उसके पास पैसे नहीं है, then when we will say that I have no money, तो वो क्या करेंगे, एक कॉप को, पुलिस को बुलाएँगे and it would all be done very quietly, सब कुछ बहुत आराम से हो जाएगा, ठीक है। The cop would arrest him, he would be taken to a जज, द जज वुड do the rest. मतलब कॉप उसको अरेस्ट कर लेंगे और उसको फिर जज के पास ले जाएँगे, जज अपना डिसीजन लेके मतलब एक तरह से उसको वापस भेज देंगे ब्लैकवेल के जेल में। So it was a easy plan, it was an easy plan कि uh, क्या करना है, बस जाके खाना खाना है और वहाँ पे पे नहीं करना है। Soapy left his seat and walked slowly out of Madison Square to the place where the great street called Broadway and Fifth Avenue meet. तो सोपी ने क्या किया, अपनी सीट छोड़ दी, ठीक है, और कहाँ पे गया, Madison Square, slowly out of Madison Square, Madison Square जहाँ पे उसकी सीट थी वहाँ से वो गया, कहाँ पे एक बहुत ही अच्छी फेमस स्ट्रीट थी जिसको बोलते हैं, मतलब street called Broadway and Fifth Avenue meet. इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, these are the name of the places, ठीक है। उसके बाद वो गया कहाँ पे, एक वाइड स्पेस, बहुत ही चौड़ी स्पेस थी, and started north on Broadway, north की तरफ मूव करने लग गया ब्रॉडवे में। He stopped at a large and brightly lighted restaurant. वो कहाँ रुका, एक बहुत ही मतलब ब्राइट लाइटेड रेस्टोरेंट था, वहाँ पे वो रुक गया। This was where the best food and the best people in the best cloth appeared every evening. ये वो जगह थी जहाँ पे जो बहुत ही रिच लोग और बहुत ही अच्छे कपड़ों में लोग आके वहाँ पे क्या करते थे, डिनर करते थे। In like every evening people use to come there and people use to have dinner. तो वो वो जगह थी। Soapy believed that above his leg he looked all right, his face was clean, his coat was good enough. If it he could get to a table, he believed the success success would be his. तो बेसिकली सोपी ने क्या सोचा कि अबव हिज लेग्स, पैरों के ऊपर, जैसे नीचे तो चलो पैर खराब हो रखे हैं थोड़े से, उसका खराब सा हो रखा है, लेकिन ऊपर ही was looking fine. So he decided कि उसका फेस भी साफ है, कोट भी अच्छा था, तो वो अगर एक टेबल पे चला गया तो फाइनली उसको सक्सेस मिल जाएगी, ठीक है। सोपी ने ये मान लिया था। The just a minute.
Part of him that would be seen above the table would look all right, यानी कि टेबल के ऊपर जो उसका पार्ट दिखेगा, ठीक है, टेबल के ऊपर जो उसका पार्ट दिखेगा वो कैसा दिखेगा, मतलब एकदम परफेक्ट दिखेगा, कोई दिक्कत नहीं होगी, उसको अलाउ भी कर देंगे। The waiter would bring him what he asked for, और वेटर वही लाएगा जो वो मांगेगा। He began thinking of what he would like to eat. उसने सोचना शुरू कर दिया कि वो क्या खाएगा। In his mind he could see the whole dinner. वो अपने दिमाग में पूरा एक डिनर इमेजिन कर पा रहा था, बिकॉज अच्छा खासा खाता तभी तो जेल जाता। The cost would not be too high. He did not want the restaurant people to feel an, any real anger, but the dinner would leave him filled and happy for the journey to his winter home. मतलब बहुत ज़्यादा भी नहीं खाएगा, बट ऐसे खाएगा कि जेल भी जा पाए, और बहुत ज़्यादा इसलिए नहीं खाएगा बिकॉज अगर लोगों को गुस्सा आ गया जो वहाँ पे रह- लोग हैं, तो उसको फिर मतलब अ, वो होगा ना कि उसको अ, अंदर अंदर से बेकार लगेगा कि यार मुझे अ, मतलब लोगों लोग उसको मारपीट भी सकते हैं इन द सेंस गुस्से में, ठीक है। But as Soapy put his foot foot inside the restaurant door, the head waiter saw his broken old shoes and the torn clothes that covered his leg. जैसे ही सोपी ने रेस्टोरेंट डोर पे अपना पैर रखा, जो हेड वेटर था वहाँ पे, थोड़ा हेड में था, मतलब सारे वेटर्स में जो हेड था, उसने नोटिस किया उसके पुराने शूज और टॉर्न क्लोथ्स, मतलब खराब फटे हुए क्लोथ्स जो उसके लेग को कवर करके रखते हैं। Strong and ready hands turned Soapy around and moved him quietly and quickly outside again. हुआ क्या, उसने उस हेड वेटर ने उसको दोबारा से बाहर निकाल दिया। They moved him quietly out, क्योंकि उन्हें पता था कि ये पर्सन तो पे नहीं कर पाएगा because his condition is not well. Suppose एक बहुत ही अच्छा रेस्टोरेंट है जहाँ पे बहुत ही लेविश डिनर मिलता है, बहुत ही अच्छा खाना मिलता है, एंड सडनली समवन मतलब वहाँ पे कोई आ जाए जो अच्छे से कपड़े नहीं पहना हुआ, फटे हुए कपड़े पहना है, तो एक मिनट को स्ट्राइक होगा कि ये क्या कर रहा है। So that happened and that turn कि भाई उन्होंने क्या किया, फटाफट से उसको अ, बाहर निकाल दिया। Soapy turned off Broadway. It seemed that this most uh, that this most easy way to the island was not to be his. तो सबसे ज़्यादा उसके दिमाग में यही इजी वे थी कि मैं ऐसे करूँगा, ऐसे खाऊँगा, इस तरह करूँगा तो कोई कुछ नहीं कहेगा। लेकिन अब जब ये रास्ता उसको सक्सेसफुल नहीं लगा, मतलब उसको नहीं लगा कि ये सक्सेसफुल हो सकता है, तो अब उसको कुछ और सोचना पड़ा। Like he must think of some other way कि मैं यहाँ से अ, मतलब कैसे जाऊँ और वो जो जेल में वो जाना चाहता है कैसे जाऊँ। अब जो कॉर्नर था सिक्स्थ एवेन्यू का, वहाँ पे एक शॉप थी जिसकी जो विंडो थी वो बहुत ही बड़ी थी, बड़ी सी ग्लास विंडो थी जिसमें इलेक्ट्रिक लाइट्स थी। Soapy picked up a big stone and threw it through the glass. अब क्या हुआ, सोपी ने एक बड़ा सा पत्थर उठाया और उसको उस ग्लास पे दे मारा। People came running around the corner, लोग आ गए वहाँ पे भागते हुए। A cop was the first among them. Soapy stood still and he smiled when he saw the cop.
तो कॉप आ गए, प्लस, अ, जब कॉप वहाँ पे आए तो जो सोपी था वो खड़ा रहा एकदम, मतलब स्टिल ओके एकदम। और उसने ना क्या किया, जैसे कॉप आया उसने स्माइल करना शुरू कर दिया। He saw the cop and he smiled, मतलब उसने कॉप को देख के स्माइल पास करी। Where is the man that did that? अब क्या हुआ, कॉप ने पूछा कि वो कौन सा आदमी है जिसने ये मारा है पत्थर और ये किया है। Don't you think that I might, I might have done it? Soapy बोलता है कि आपको नहीं लगता ये मैंने किया होगा। He was friendly and happy, what he wanted was coming towards him. मतलब वो बहुत ही खुश था, बहुत अच्छे से कॉप से बात कर रहा था। क्यों? बिकॉज उसको पता था कि <clears throat> जो कॉप है वो उसको पकड़ लेगी, ठीक है। But the cop mind would not consider Soapy. But जो कॉप था, जो पुलिस था, कॉप पुलिस मतलब उन्होंने सोपी को देखा भी नहीं। They would not consider Soapy मतलब उन्होंने सोपी को कंसिडर ही नहीं किया कि भाई तुमने किया होगा। Man who break windows do not stop there to talk to cops. अब उसने क्या बोला, बेसिकली <clears throat> जिसने चोरी करी है या जिसने कोई चीज़ पे नुकसान किया है उसका पहला रिएक्शन होता है कि वो भागते हैं एक जगह से। तो यहाँ पे वही लिखा है कि जो मैन विंडो तोड़ेगा वो वहाँ पे खड़े होके पुलिस से बात नहीं करेगा। They run away as fast as they can. वो इतनी तेज भागते हैं जितनी तेज वो भाग सकें। The cop saw a man further along the street running, he ran after him. फिर कॉप ने देखा कि एक स्ट्रीट पे एक लड़-, जो लड़का है, एक मैन है, वो भाग रहा है। तो कॉप उसके पीछे भाग गया, उसने सोपी को कंसिडर भी नहीं किया कि सोपी हो सकता है। And Soapy sick at heart walked slowly away, he had failed 2 times. अब सोपी को क्या लग रहा था, मतलब उसको तो बहुत बुरा लग रहा था बिकॉज वो कुछ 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 प्लान, मतलब प्लान बना रहा है बार बार जेल जाने के और वो नहीं जा पा रहा, तो उसके लिए दिक्कत वाली बात थी। एंड यहाँ पे जो वर्ड है ये sick at heart, that means disappointed, ठीक है, डिसअपॉइंटेड। वो स-, क्योंकि उसको उम्मीद थी कि चलो खाने वाली बात से नहीं हुआ, इस बात से तो मुझे जेल ले ही जाएँगे, but again the same thing happen कि किसी ने उसको पकड़ा नहीं, तो वो बहुत ही मतलब उदास हो गया था बिकॉज ऑलरेडी वो 2 टाइम फेल हो चुका था। Now across the street was another restaurant. एक और रेस्टोरेंट था स्ट्रीट में, वो बहुत ज़्यादा फाइन नहीं था। The people who went there were not so rich, और जो लोग वहाँ थे, जो जा रहे थे, वो बहुत पैसे वाले भी नहीं थे। Its food was not so good, खाना भी उसका बहुत अच्छा नहीं था। Into this Soapy took his old clothes and his torn clothes and no one stopped him. तो अब सोपी अपने पुराने फटे हुए कपड़ों के साथ उस जगह पे गया और किसी ने उसको रोका भी नहीं। He sat down at a table and was soon eating a big dinner. वो टेबल पे बैठ गया, उसने खाना खाना शुरू करा बहुत अच्छे से, मतलब उसने खूब अच्छे से खाया। When he had finished, he said that he had no money.
अब क्या हुआ, जैसे ही उसने खाया उसने बोला कि उसके पास पैसे नहीं है। Get busy and call a cop. तो सोपी बोलता है कि जल्दी से जाओ और पुलिस को बुलाओ। मतलब सोपी खुद ही कहता है खाना खाने के बाद कि फटाफट जाओ और पुलिस को बुलाओ। And don't keep a gentleman waiting, मतलब एक जेंटलमैन को वेट मत कराओ, फटाफट से जाओ। नो कॉप फॉर यू, जो वेटर है उसने क्या बोला कि तुम्हारे लिए पुलिस नहीं आएगी। ही कॉल्ड अनदर वेटर, फिर उस वेटर ने दूसरे वेटर को बुलाया और उसको बोला कि तुम्हारे लिए कोई पुलिस नहीं आएगी। तो two waiter threw Soapy upon his left ear on the hard street outside. दोनों वेटर ने मिलके सोपी को क्या करा, बिल्कुल ही उधर बाहर फेंक दिया दुकान के। He stood up slowly, one part at a time, and beat the dust from his clothes. वो वहाँ खड़ा रहा, उसने अपने कपड़ों से ऐसे पूरा सब कुछ झाड़ा। प्रिजन तो उसको अब ऐसा लग रहा था जेल जैसे एक सपना हो, ठीक है। The island seem very far away. Now why does that, sorry, what is the meaning of this line, the island seem far away? Because उसका जो प्लान था जेल जाने का वो तीन बार फेल हो गया। So now he is like उसके लिए सपना हो गया कि मैं जेल जाऊंगा, क्योंकि वो एक्चुअल तो जा नहीं पा रहा है। A cop who was standing near laughed and walked away. जो एक कॉप था जो वहीं पे खड़ा हुआ था वो हंसा और वो वॉक करके चला गया। Soapy started moving again. When he stopped, he was near several theatres. अब क्या हुआ, अ, सोपी ने आगे फिर बढ़ना शुरू करा। जब वो रुका तो वो एक सेवरल थिएटर्स, मतलब बहुत सारे थिएटर्स होते हैं ना, उनके पास था। In this part of the city streets are brighter and hearts are more joyful than in other parts. ये वो पार्ट होते हैं जहाँ पे स्ट्रीट्स क्या होती हैं, बहुत ज़्यादा ब्राइट होती हैं, प्लस हर्ट मतलब जो लोग होते हैं खुश होते हैं, दे आर वेरी जॉयफुल, लोग खुश रहते हैं, खुश लोग दिखते हैं। Women and man in rich warm clothes moved happily in the winter air. यहाँ पे ल-, औ-, औरतें और आदमी बहुत आराम से खुशी-खुशी मूव करते हैं। A sudden fear caught Soapy. अब एकदम से क्या हुआ, अ, जो सोपी है उसको एकदम से डर लगा। No cop was going to, sorry, no cop was going to, just a minute, I think this I think ये लाइन मिस हो गई। Okay sorry, no cop was going to arrest him, कोई भी कॉप उसको अरेस्ट नहीं करने वाला था। Then he came to another cop standing in front of a big theatre. फिर वो कहाँ आया, वो एक दूसरे कॉप के पास आया जो कि थिएटर के एकदम सामने खड़ा था। उसने सोचा अब कुछ और ट्राई करता हूँ, जेल तो जाना ही है। He began to shout as if he had too much to drink, मतलब कि वो ऐसे चिल्लाने लगे जैसे उसने ड्रिंक कर रखी हो। His voice was as loud as he could make it. उसकी आवाज़ बहुत लाउड थी, बहुत तेज तेज वो चिल्ला रहा था, वो डांस कर रहा था, रो रहा था। And the cop turned his back to Soapy and said to a man standing near him, It's one of those college boys. He won't hurt anything. We have ordered to let them <laughs> shout.
तो कॉप क्या बोलता है कि ये कॉलेज के लड़कों में से कोई एक लड़का है, ये किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। मतलब वो कॉप उसके पास में ही, उस सोपी के पास में ही एक आदमी खड़ा है, उसको बोलता है और हमें ऑर्डर्स हैं कि ऐसे लोगों को हम चिल्लाने दें। सोपी वॉज क्वाइट, सोपी क्या था, बिल्कुल चुप हो गया। Was no cop going to touch him, मतलब कोई भी कॉप क्या उसको पकड़ेगा नहीं। He began to think of the island as if it were as far away as a star. वो आइलैंड के बारे में ऐसे देख समझने लग गया सब, मतलब थिंक, वो ऐसे सोच रहा था जैसे कि बहुत दूर है आइलैंड और वो लाइक वहाँ तक पहुँचना उसके लिए बहुत मुश्किल है। He pulled his thin coat around him. The wind was very cold. उसने क्या किया, उसने अपना कोट अच्छे से पूरा ऐसे जैसे बोलता ना पूरा अच्छे से पहन लिया क्योंकि जो विंड थी वो बहुत, सॉरी, जो विंड थी वो बहुत ठंडी थी। Okay, now then he saw a man in a shop buying a newspaper. उसने देखा कि एक आदमी क्या कर रहा है, न्यूज़पेपर खरीद रहा है शॉप से। The man's umbrella stood beside the door. उस आदमी का जो अम्ब्रेला था वो डोर के बिल्कुल पास था। Soapy stepped inside the shop, took the umbrella and walked slowly away. The man followed him quickly. My umbrella. अब क्या हुआ, सोपी ने क्या किया, वो देखो सबसे पहली बात तो वो दुकान में गया, उसने देखा कि वहाँ पे एक आदमी न्यूज़पेपर खरीद रहा है और साइड में उसका अम्ब्रेला रखा है। तो सोपी ने वो अम्ब्रेला उठाया और दुकान के बाहर चलने लग गया। तो पीछे से वो आदमी चिल्लाया, माय अम्ब्रेला, मतलब मेरा umbrella. Oh is it, said Soapy, why don't you call a cop, I took it, your umbrella, why don't you call a cop, there one standing at the corner. Now अब सोपी ने जैसे ही देखा कि उस आदमी को, उस आदमी ने बोला मेरा अम्ब्रेला, तो सोपी भी चलाने लगी, अच्छा ये आपका अम्ब्रेला है, तो आप बुला क्यों नहीं लेते हो पुलिस को, आप देखो वहाँ पे एक पुलिस ऑफिसर खड़ा है, आप उसको बुला लो। The man walked more slowly, वो जो आदमी था वो धीरे धीरे और धीरे हो गया। Soapy did the same, Soapy भी धीरे धीरे वॉक कर रहा था। But he had a feeling that he was going to fail again. अब सोपी को ये लगने लग गया कि वो दोबारा से फेल हो जाएगा। The cop look at the two man. Cop ने दोनों को देखा। I said the umbrella man, that is, you know how these things happen. If that's your umbrella, I am very sorry. I found it this morning in a restaurant. If you say it's yours, I hope you will. It's mine, cried Soapy with anger in his voice. तो बेसिकली वो जो आदमी था जिसका अम्ब्रेला लेके सोपी भागा था या चल के जा रहा था, वो अम्ब्रेला भी उस आदमी ने कहीं उसको सुबह रेस्टोरेंट में मिला था। तो उसको लगा कि ये सोपी का अम्ब्रेला है तभी तो वो लेके जा रहा है। तो वो आदमी उसको सॉरी बोलने लग गया कि सॉरी, तुम्हें पता ही है कैसे हो जाता है, मैंने तो बस सुबह मुझे मिला था तो मैंने रख लिया। और फिर सोपी भी गुस्से में कहता है हाँ ये मेरा है। अब उसको तो गुस्सा किसी और ही बात पे आ रहा है, ही इज एंग्री बिकॉज वो अब जेल जाना, जा नहीं पा रहा है, उसका प्लान फेल हो रहा है। The umbrella man hurried away. The cop helped a lady across the street. Soapy walked east. अब अम्ब्रेला मैन भी भाग गया वहाँ से। कॉपी जो कॉप था उसने एक लेडी की हेल्प करी। सोपी ने ईस्ट की तरफ जाना शुरू कर दिया।
उसने अम्ब्रेला को इतनी द- दूर फेंका जितनी दूर वो फेंक सकता था। और फिर वो अपने आप से बात करने लग गया कि कॉप के बारे में या वो क्या सोचता है इस तरह से। Because he wish to be arrested they seem to believe he was like a king who could do no wrong. क्योंकि वो अरेस्ट होना चाहता था और बार बार कोई उसको अरेस्ट कर नहीं रहा था, तो वो ये कह रहा था कि मुझे ऐसा फील हो रहा है जैसे मैं राजा हूँ क्योंकि मैं कुछ गलत कर ही नहीं सकता। At last Soapy came to one of the quiet streets on the side of the city. फिर एकदम शांत सी स्ट्रीट थी जहाँ पे कोई डिस्टरबेंस नहीं थी, वहाँ पहुँच गया। He turned here and began to walk south towards Madison Square. वो आया यहाँ पे और फिर वो मेडिसन स्क्वायर की तरफ वॉक करने लग गया। He was going home although home was only a seat in a park. यानी कि वो घर जा रहा था और बेसिकली जो उसका घर था वो क्या था, पार्क की एक सीट ही था। But at a very quiet corner Soapy stop. एक बहुत ही शांत सा अ, किना मतलब कोना था, वहाँ पे सोपी रुक गया। Here was his old childhood home. वहाँ उसका बचपन में घर था। Through one window he could see a soft light shining. वो देख रहा था कि वहाँ से थोड़ी सी लाइट आ रही है। वो उसका लिविंग रूम हुआ करता था जहाँ पे वो बहुत सारे पीसफुल अच्छे मोमेंट्स उसने स्पेंड किए थे। Sweet music came to Soapy's ears and seems to hold him there. जो छोटे छोटे से स्वीट म्यूजिक आ रहे थे, ऐसा लग रहा था कि वो मतलब उसको बहुत अच्छा लग रहा था, वो वहीं पर रुक गया है सब कुछ सुन के। The moon was above, peaceful and bright. There were few people passing. जो मून था वो बहुत ही लाइक ऊपर था, पीसफुल था, ब्राइट था। दूसरी चीज, कुछ लोग पास कर रहे थे इधर से उधर, मतलब इधर से उधर जा रहे थे। He could hear birds high above him. वो बर्ड्स को सुन सकता था जो जस्ट उसके ऊपर थी। And the music that came from the room held Soapy there. दूसरी चीज, जो म्यूजिक आ रहा था वहाँ से, उसने सोपी को वहीं पे होल्ड किया हुआ था क्योंकि वो उस म्यूजिक को पहचानता था। In those day his life contained such thing as mothers and flower and high hopes and friends and clean thoughts and clean clothes. उस टाइम पे जब वो छोटा था, जो जिस टाइम को वो याद कर रहा था, उस टाइम पे ये चीज़ें मैटर करती थी। जैसे कि मम्मी, उसकी मदर, उसके लिए फ्लावर्स हो गए और बहुत सारे उसके ड्रीम्स थे, उसके फ्रेंड्स और अच्छे अच्छे थॉट्स, अच्छे अच्छे कपड़े, ये सी ये सारी चीज़ें बहुत मैटर करती थी। There was a sudden and wonderful change in his soul. बहुत एकदम से एक स्ट्राइक हुआ चेंज उसका, मतलब कि एकदम से चेंज फील हुआ उसको। वो ये सोच के बुरा फील कर रहा था कि कैसे वो इतना गिर गया, मतलब वो ऐसी हरकतें करने लग गया है कि जेल जाने की सोच रहा है और ये सब कुछ। He saw his worthless days, his wrong desires and dead hopes, the lost power of his mind. उसने क्या किया, उसने इमेजिन किया वो वर्थलेस डेज जब कुछ भी नहीं था उसके पास, उसकी डिजायर्स, ठीक है, उसकी होप्स जो खत्म हो चुकी थी और प्लस उसके पास कोई पावर नहीं थी।
And also in a moment his heart answered this change in his soul. और फिर कुछ ही मोमेंट में क्या हुआ, उसके हर्ट में होता है ना खुद को रियलाइज होना कि हम गलत करते आ रहे हैं, अब हमें अच्छा बनना है, तो it was that kind of change. और अब उसे लगा कि वो अब लड़, मतलब अपनी लाइफ जीने के लिए ही वुड फाइट, या वो चेंजेस लाएगा, he would pull himself up out of the mud, जिस गंदगी में वो फंस गया है वो उसमें से खुद को बाहर खींच के लाएगा और वो अपने आप को एक मैन बनाएगा, फिर से एक अच्छा पर्सन बनाएगा। There was time he was young enough, he would find his old purpose in life and follow it. मतलब बचपन में एक टाइम था जब उसको मतलब कोई चीज़ लगती थी ना कि ये मैं, ये मैं चाहता हूँ, तो वो उसको फॉलो करता था। जो स्वीट म्यूजिक उस घर से आ रहा था उसने उसके अंदर ये चेंजेस ला दिए थे। फाइनली ही डिसाइडेड कि मैं कल काम ढूंढूंगा। A man had once offered him a job. एक आदमी ने उसको जॉब ऑफर की थी, वो उस जॉब को करेगा। He would find that man tomorrow. वो उस आदमी को कल ढूंढेगा। He would be somebody in the world. Like अभी for now he is nobody, कोई उसको जानता नहीं है, but one day he will be somebody, means someone will recognize him. He would. Soapy felt a hand on his arm. Arm. So, so, Soapy ने फील किया कि उसके हाथ, उसके आर्म पे एक हाथ रखा हुआ है। He looked quickly around into the broad face of a cop. उसने आसपास देखा, उसे कॉप का फेस दिखा। What are you doing hanging around here? Asked the cop. तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो? कॉप ने पूछा। Nothing, said Soapy. कुछ नहीं। You think I believe that? तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हारी बात पे बिलीव करूंगा? ऐसा कॉप ने उसको बोला। Full of his new strength, Soapy began to argue, and it is not wise to <laughs> argue with a New York cop. क्योंकि उसके अंदर एक होता ना कि बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ आ गई थी, he was very much, uh, motivated, तो अब उसके अंदर आ गया कि आर्ग्यूमेंट ने स्टार्ट कर दिया, और ऑब्वियसली आर्ग्यूमेंट नहीं करना चाहिए एक न्यूयॉर्क के कॉप के साथ, because it will lead you to jail. Come along, said the cops. Cop ने बोला आओ मेरे साथ आओ। और उसके बाद था 3 month prison on Blackwell Island. Finally उसको ब्लैकवेल आइलैंड का जेल बोल दिया कि 3 मंथ आपको वहीं पे स्पेंड करने हैं, said the जज टू सोपी नेक्स्ट मॉर्निंग। और यहाँ पे ये स्टोरी एंड होती है। तो बेसिकली स्टोरी में जब भी सोपी ने चाहा कि वो जेल जाए, वो कभी नहीं जा पाया, बिकॉज उसको वो सिचुएशन मिली नहीं या वो नहीं हो पाया। And then the moment he decided कि मैं अब अच्छी लाइफ जीना चाहता हूँ और जेल नहीं जाना चाहता, उसी टाइम पे उसको जेल जाना पड़ा। तो this was a kind of story जो आयरनी बताती है सिचुएशन की, प्लस ये बताती है कि जिस टाइम पे आप एक्सपेक्टेशंस रख रहे हो उस टाइम पे कुछ और हो रहा है। तो वो स्टार्टिंग में हम पढ़ चुके हैं। तो ये पूरा चैप्टर था। आई एम होपिंग ये आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। इसमें कुछ ऐसे बीच में इतने हार्ड वर्ड्स नहीं थे, जगह के नाम थे कुछ जगहों के, वो भी, अ, हम लोगों ने पढ़ ली हैं। प्लस नीचे भी एक जगह लिखी हुई है, मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पे ये warmer places, southern skies warmer places के लिए यूज़ हुआ है। ब्लैकवेल आइलैंड एक नेम है प्रिजन का, एंड कॉप ऑब्वियसली पुलिसमैन को हम लोग कॉप बोलते हैं, ठीक है। तो ये सब कुछ आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। उसके अलावा डायरेक्टली 7th क्लास की प्लेलिस्ट बनी हुई है पूरी की पूरी, उसमें, अ, सारे चैप्टर्स, अ, सारे सब्जेक्ट्स हैं, साइंस है, इंग्लिश है और आपका सोशल स्टडीज़ के सारे चैप्टर हैं। वहाँ पे जाके आप उन चैप्टर्स को देख सकते हो, आपको सब कुछ मिल जाएगा। Thank you so much.